जैसे कि आप जानते हैं, पिछले वीडियो में मैंने आपको बहुत सारे पॉइंट क्लियर किए थे। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या ये जो जॉब्स है इसमें अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो तो इसमें आपको क्या काम करने होंगे, उसके लिए ऑफिशियल मैं डेटा आपको दिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। क्या ये जो जॉब्स है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर होने वाली है, तो क्या आपको ये एक साल के लिए ही होगी या एक साल के बाद भी ये लोग आपको रखेंगे, क्या एक साल के बाद भी ये लोग आपसे काम लेंगे या इनका काम होने के बाद आपको निकाल दिया जाएगा, तो सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। उसके बाद इसमें कितनी आपको सैलरी मिलने वाली है, उसके बाद क्या आपका इसमें ई पी एफ कटेगा, कितनी आपको लैपटॉप्स के लिए यहाँ पर दिए जाएंगे, कितने दिनों तक दिए जाएंगे, तो टोटल सभी कुछ मैं आपको जो भी आपके डॉट्स हैं सभी कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और ये चैनल है हमारा टेलीग्राम का, यहाँ पर आपको बहुत सारे लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है, जो भी ऑफिशियल अपडेट आती रहती है तो यहाँ पर मैं आपको डाल देता हूँ, तो यहाँ से जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है या आप लोग टेलीग्राम पर आकर के सर्च कीजिएगा KKSINDIan, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर अगर आप ज्वाइंट हो गए तो बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स आपको बाद में भी ज़रूरत पड़ेंगी, तो यहाँ पर आपको आप आसानी से ढूंढ सकते हो। जैसे कि आपको यहाँ पर क्लिक करना है, जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर एक फाइल्स वाला सेक्शन आपको दिखेगा, तो थोड़ा स्क्रॉल करना है ऊपर, तो ये फाइल्स वाले सेक्शन में आपको आना है और यहाँ पर आकर के आप देख सकते हैं बहुत सारे जो भी फाइल्स होंगे यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। बाद में भी अगर आप कोई भी LRC का डॉक्यूमेंट्स आपको खोजना होगा तो आपको थोड़ा स्क्रॉल कीजिएगा इसको, तो यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन दिख जाएगा, इसमें आपको क्लिक करके आप यहाँ पर सिंपली टाइप करना है आपको LRC। जैसे आप LRC टाइप करोगे तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स होंगे, जो भी पीडीएफ यहाँ पर आएंगी LRC से रिलेटेड, सभी आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। तो आप इसको देख सकते हैं, इसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स ऐसे होंगे जो LRC से रिलेटेड होंगे वही आपको यहाँ पर दिखेगा। LRC का प्रोस्पेक्टस जो भी अगर आप यहाँ पर जैसे कि LRC का काउंसलिंग लिस्ट आपको देखना है तो कभी भी आप यहाँ पर LRC काउंसलिंग आप सर्च करोगे तो आपको ये काउंसलिंग लिस्ट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं, ज्वाइन होकर के रहिएगा। और व्हाट्सएप पे भी चैनल है और व्हाट्सएप का ग्रुप है, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा। अगर आपको नहीं मिलता है तो आप कमेंट सेक्शन में या आपको डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर दिया गया है उस नंबर पर आप लोग एक मैसेज कर दीजिएगा ग्रुप में ऐड कर देने के लिए, तो जल्दी आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। तो चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं और सभी कुछ आपको एक एक करके बताते हैं। अगर अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाले जो भी सारे वीडियोज़ होंगी उनकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेंगी। देख सकते हैं ये जो है ऑफिशियल डाटा है जो कि आपको भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की तरफ से जारी की गई थी, जो कि बिहार विशेष सर्वेक्षण के अंतर्गत में जो यहाँ पर सर्वेक्षण कार्य में अमीन की जो भी भूमिका रहने वाली है, जो पोस्ट है S S A survey special survey amin का पोस्ट है, उसकी क्या भूमिका रहने वाली है इसमें एक्सप्लेन किया गया है। तो पॉइंट बाय पॉइंट करके आप इसको देख सकते हैं, जिसमें कि यहाँ पर पहला पॉइंट है कि अमीन या विशेष सर्वेक्षण अमीन का मतलब है भूखंडों की मापी और माप के अनुसार नक्शा बनाने में तकनीकी रूप से दक्ष और सर्वेक्षण एवं बंदोबस्ती कार्य हेतु सरकार द्वारा अधिकृत कर्मी। दूसरा पॉइंट है कि भू सर्वेक्षण कार्य की अधिसूचना एवं बंदोबस्त पदाधिकारी द्वारा उद्घोषणा होने के बाद संबंधित राजस्व ग्राम के सर्वेक्षण कार्य का प्रचार प्रसार करना। उसके बाद यहाँ पर पॉइंट है सर्वे एजेंसी से प्राप्त मानचित्र में स्थल पर मुस्तकिलों एवं त्रिसीमानों की पहचान और स्थल के अनुसार मानचित्र को शुद्ध करते हुए ग्राम सीमा सत्यापन कार्य एवं त्रिसीमाना या ग्राम सीमा पर मोन्यूमेंट के रूप में पिलर लगाने की एजेंसी को मदद करना। उसके बाद यहाँ पर तीसरा जो पॉइंट है जिसमें ये लिखा है कि विगत खतियान की सहायता से प्रपत्र पाँच में खतियानी विवरणी तैयार करना, खतियान अनुपलब्ध होने पर जमाबंदी पंजी एवं अन्य अभिलेखों की सहायता लेना। उसके बाद है कि स्वघोषणा हेतु प्रपत्र दो का वितरण एवं संधारण के अलावे विवादास्पद एवं गैर सत्यापित भूमि की विवरणी प्रपत्र चार में तैयार करना। नेक्स्ट पॉइंट है तिथिवार कार्यों को अंकित करते हुए अमीन डायरी तैयार करना, खेसरावार याददाश्त पंजी बनाना, गैर हाजिर रैयतों को पंजी में दर्ज करना एवं रैयत की वंशावली का संधारण। उसके बाद यहाँ पर प्रपत्र छः में खेसरा पंजी का संधारण, पंजी निर्माण में याददाश्त पंजी, रैयत या अधिभारी की स्वघोषणा, तुलनात्मक एरिया स्टेटमेंट, वंशावली, एरियल एजेंसी से प्राप्त मैप आदि दस्तावेजों की मदद लें। उसके बाद एरियल एजेंसी द्वारा किए जा रहे किश्तवाड़ के दौरान उत्तर पश्चिम दिशा से खेसरों की नंबरिंग की मानचित्र में प्रविष्ट सभी खेसरों का शत प्रतिशत सत्यापन। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि गैर रैयती भूमि की विवरण तैयार करना, मानचित्र में चिन्हित करना ताकि उक्त भूमि पर गलत ढंग से कोई दावा प्रस्तुत नहीं करे। नेक्स्ट पॉइंट है कि खेसरा पंजी के आधार पर प्रपत्र सात में खानापुरी पर्चा तैयार कर और एरियल एजेंसी द्वारा निर्मित निर्मित लैंड पार्सल मैप के साथ उसका वितरण प्राप्त करना और आपत्तियों की जांच कर प्रतिवेदन देना। नेक्स्ट पॉइंट है कि लगान निर्धारण सूची का निर्माण, प्रकाशन और आखिर में अधिकार अभिलेख में प्रविष्ट की गई कार्रवाई। तो ये सभी वो पॉइंट थे जिनकी भूमिका अमीन की होती है। अमीन की जो भी भूमिका होगी सर्वेक्षण कार्य में, ये वो पॉइंट्स है जो कि आपको फील्ड में काम करने होंगे। तो यही सब कुछ करने के लिए आपको पहले ट्रेनिंग दी जाएगी। जो ट्रेनिंग होगा उसमें यही सब चीज़ आपको सिखाए जाएंगे कि आपको ये सब चीज़ जो है कैसे करना है, कैसे आप कर सकते हो। तो सभी कुछ आपको ट्रेनिंग में बताया जाएगा। तो जो भी कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट होने वाले हैं तो उन लोगों को ट्रेनिंग दी जाएगी और ट्रेनिंग में यही सब चीज़ जो है ऑफिशियल लैंग्वेज में यहाँ पर लिखा गया है, इसी को आपको वहाँ पर प्रैक्टिकल के रूप में आपको समझाया जाएगा और जब आप फील्ड पर काम करोगे तो आप आसानी से सभी कुछ कर पाओगे। तो I hope आप इसको समझे होंगे, जो भी इसमें पॉइंट लिखे गए होंगे। अभी तो आपको डिटेल्स में क्लियर नहीं होगा, लेकिन अब जब जब आप इसका अटेंड करोगे, जब इसमें ट्रेनिंग अगर आप इसमें सेलेक्ट होते हैं तो उसके बाद जब ट्रेनिंग आप अटेंड करोगे तो आपको बारी बारी से सभी कुछ यही क्लियर बाय क्लियर यहाँ पर पॉइंट आपका समझाया जाएगा। अब बात करते हैं कि इसमें आपको सैलरी कितने मिलने वाली है। तो अलग अलग जो पोस्ट है उनमें अलग अलग आपकी यहाँ पर सैलरी देखने के लिए मिलेगी। जैसे कि विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त अधिकारी की जो पोस्ट है इसमें आपको फिफ्टी नाइन थाउजेंड पर मंथ आपके यहाँ पर मिलने वाली है। टोटल यहाँ पर उनसठ हज़ार रुपये पर मंथ, जिसमें कि यहाँ पर दिया गया कि मानदेय आपको जो यहाँ पर मिलेगा बाय बावन हज़ार दो सौ दो रुपये ये आपको मानदेय मिलेगा, यानी कि आपको इतनी सैलरी मिलेगी अकाउंट में, जिसमें कि आपको काट करके दिया जाएगा ई पी एफ और ई सी आई आपका सत्ताईस सौ संतानवे रुपये ये आपको काट करके दिया जाएगा। और मोबाइल, लैपटॉप व इंटरनेट के लिए आपको चार हज़ार रुपये प्रति माह आपको यहाँ पर दिया जाएगा, जो कि टोटल पहले आपको एक साल के लिए दिया जाएगा। तो यहाँ पर साफ साफ करके लिखा गया है।
उसके बाद यहाँ पर दूसरा जो पोस्ट है विशेष सर्वेक्षण कानूनगो का, तो इसका जो सैलरी है छत्तीस हज़ार यहाँ पर टोटल होता है, जिसमें कि आपको मानदेय जो आपको मिलेगा ये आपको उनतीस हज़ार दो सौ दो रुपये ये आपको अकाउंट में जाएगा और जिसमें सत्ताईस सौ संतानवे आपका ई पी एफ कटेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको इसमें भी चार हज़ार, सभी पोस्ट में चार हज़ार आपको लैपटॉप या मोबाइल या इंटरनेट के लिए आपको पहला एक साल आपको यहाँ पर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो विशेष सर्वेक्षण अमीन का पोस्ट है इसमें आपको टोटल इकतीस हज़ार रुपये सैलरी मिलने वाली है और इसमें आपको जो मानदेय मिलेगा चौबीस हज़ार दो सौ दो रुपये ये पर मंथ आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। और जो यहाँ पर चार हज़ार है इंटरनेट या मोबाइल या लैपटॉप के लिए ये एक साल, तो यानी कि एक साल जो आपकी सैलरी मिलने वाली है फर्स्ट एक साल, तो ये आपको ऐड कर दीजिएगा और ये ऐड कर दीजिएगा, यानी कि चौबीस हज़ार अट्ठाईस हज़ार रुपये आपको पर मंथ आपको एक साल तक मिलेगी। एक साल के बाद आपको ये, ये पैसे आपको नहीं मिलने वाली है मोबाइल व लैपटॉप इंटरनेट का, ये आपको चौबीस हज़ार दो सौ दो रुपये आपको मिलने वाली है। और ये सत्ताईस सौ संतानवे प्रत्येक मंथ आपका कटता रहेगा और जमा होता रहेगा। ये कटने के बाद आपको ये मिलने वाली है। अगर आप ये सभी को ऐड कर देते हो तो ये हो जाता है इकतीस हज़ार रुपये। तो इसी तरीके से आप इसमें देख सकते हो कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई किए हो और किस पोस्ट में आपको होने वाली है। तो यहाँ पर जो भी आपका पोस्ट है उसके अनुसार से सभी का यहाँ पर दिया गया है। तो ये चार हज़ार आप लोग यहाँ पर इसको आप लोग छोड़ करके ऐड कीजिएगा, एक साल के लिए ही आपको ये मिलने वाली है। एक साल के बाद आपको जो मानदेय यहाँ पर दिख रहा है यही आपको मिलने वाली है। लेकिन एक साल तक आपको चौबीस और चार अट्ठाईस हज़ार रुपये आपको एक साल तक मिलेगी। एक साल के बाद आपको ये मिलने वाली है। अब बात करते हैं कि क्या इसमें एक साल के बाद ये लोग रखेंगे कि आपको निकाल दिया जाएगा। ये जो वैकेंसी है आपको ये बोल करके लिया गया है कि ये एक साल के लिए आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर आपको ये दिया गया है, लेकिन अगर इनको काम पड़े या ज़रूरत होगी तो ये एक साल के बाद आपको बढ़ाया जाएगा। इसमें एक चीज़ पॉइंट दिया गया है कि आपका 50% इसमें आपको वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा। जितने भी अभी रिजल्ट देंगे, मान के चलिए 8000 रिजल्ट देंगे तो 4000 कैंडिडेट का जो नाम है वो वेटिंग लिस्ट में होगा, तो उनको कभी भी बुलाया जा सकता है जैसे ही इनको ज़रूरत होगी। मान के चलिए अभी जितने लोग ज्वाइन करेंगे उसमें से कुछ दिन बाद कुछ लोग उसमें छोड़ देंगे, बोलेंगे हम नहीं करना है हमको, तो जो भी सीटें खाली होंगी उन सीटों को यही जो अभी जो भी लोग इसमें एग्जाम्स दिए हैं उनमें जो वेटिंग लिस्ट में रखा रहेगा कैंडिडेट उनसे लिया जाएगा और उनको कभी भी इसमें ज्वाइनिंग के लिए आपको मैसेज आ सकता है, बुलाया जा सकता है, जो भी कैंडिडेट वेटिंग लिस्ट में रहेंगे। उसके बाद यहाँ पर पॉइंट समझते हैं कि दिया गया कि चयन चालू योजना में कि वर्तमान योजना अवधि विस्तार तक मान्य होगा, आवश्यकता होने पर अवधि विस्तार किया जा सकेगा। तो यही पॉइंट है कि जो भी इसमें आपको एक साल के लिए बोल करके लिया जा रहा है, लेकिन अभी इस सर्वे का काम पूरे बिहार में कुछ बहुत सारे ज़िले में से अभी नहीं हो रही है, बहुत सारे ज़िलों में हो रही है, तो अभी बहुत टाइम लगने वाली है। ऐसा नहीं है कि एक साल ही आपको लिया रखा जाएगा, ये आपको एक साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट कोई भी होता है तो एक साल के लिए ही बोल करके लिया जाता है और जब भी उनको काम पड़ती है तो फिर से एक साल के लिए एक्सटेंड करता है, फिर काम पड़ेगी फिर से एक साल के लिए एक्सटेंड करेगा। जैसे कि जो भी कैंडिडेट 2018 या 19 में जो वैकेंसी निकली थी उन लोगों का ज्वाइनिंग हुआ और वो लोग अभी तक चल रहे हैं। तो सर्वे का काम जब तक चलेगा तब तक उन लोगों का रखा रहेगा। उसके बाद जो सब सर्वे का काम अभी जो चल रहा है ये कंप्लीट होगा तो इसके बाद और एक चकबंदी का कार्य है चालू होना है। तो जो भी कैंडिडेट अभी ज्वाइन किए हैं तो उन्हीं लोगों से चकबंदी का कार्य भी करवाया जाएगा, तो उसमें भी टाइम लगेगा। तो ये सर्वे का भी मान लीजिए एक से दो साल या तीन साल इसमें और चकबंदी का कार्य में भी जो समय लगेगा तो उतना दिन तक आपको रखेंगे। उसके बाद भी अगर ज़रूरत पड़ती है तो ये लोग रखेंगे और नहीं ज़रूरत पड़ती है तो आपको निकाला जा सकता है। तो I hope आप इसको समझे होंगे। बहुत सारे जो पॉइंट्स है आपके मन में वो क्लियर हुए होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर से आपके कम, कमेंट की रिप्लाई करके नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। और जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उन लोग से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आगे भी आपको हेल्पफुल वीडियो मिलती रहेंगी। और टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सअप ग्रुप और व्हाट्सअप चैनल से ज़रूर से ज्वाइन होकर के रहिए। यहाँ पर आपको बहुत सारे लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो आपको यहीं पर डाल देता हूँ, तो यहाँ से ज़रूर से ज्वाइन होकर करिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, इनकेस अगर आपको लिंक नहीं मिलता है तो आप वहाँ पर मैसेज कर दीजिएगा कि ग्रुप में ऐड करने के लिए, तो आपको जल्द ही ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। तो ये था इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन, I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।